हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope सब लोग बढ़िया होंगे, मौज कर रहे होंगे। एक इंसिडेंट पहले आपके साथ शेयर करता हूँ, उसके बाद इस ट्यूटोरियल में बढ़ेंगे। इस वीडियो में जो आपको सिखाऊंगा वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बाद में बताता हूँ क्या मैं सिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ। हमारे बहुत सारे स्टूडेंट अलग अलग कंपनी में इंटरव्यूज़ देते रहते हैं और सबसे कह सकते हो कि मेरी आदत है कि मैं उनसे पूछता रहता हूँ कि एक्चुअली क्या क्वेश्चन पूछा गया, आपने कैसे जवाब दिया और आप इसको कैसे इंप्रूव कर सकते हो। ये चीज़ें नॉर्मली चलती रहती हैं। अगर मेरे साथ सपोज आपने कोई इंटरव्यू दिया और आपसे मेरी बात हुई तो मैं उनसे पूछता रहता हूँ, थोड़ा सा एक कह सकते हो कि फीडबैक लेता रहता हूँ कि हाँ भाई कैसा क्वेश्चन पूछा गया, आपका कैसा इंटरव्यू गया, उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हो, ये सब चीज़ बात चलती रहती है। तो अभी क्या हुआ, कुछ स्टूडेंट इंटरव्यू दिए थे और उनसे कुछ तगड़े तगड़े क्वेश्चंस पूछे गए एंड वो क्वेश्चंस java के नए वर्जन से रिलेटेड थे। जैसे एक क्वेश्चन पूछा गया था jar hell के बारे में, फिर क्वेश्चन पूछा गया था जीपीएमएस के बारे में, मॉड्यूल सिस्टम के बारे में, मॉड्यूल्स को कंपाइल कैसे करना, रन कैसे करना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो इनको मैं कवर अप करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, आने वाली वीडियोस के अंदर, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपकी क्लास लगा देते हैं। देखो, सब लोग को जॉब चाहिए और एटलीस्ट मान के चलो आप डेली हमसे 10 से 15 लोग, 20 लोग और ज़्यादा ही लोग जॉब के बारे में पूछते हैं कि सर जॉब नहीं मिल रही है और हमारा रिज्यूमे नहीं शॉर्ट लिस्ट हो रहा है, हमें इंटरव्यू नहीं मिल रहा है, हम कैसे जॉब पाएँ। तो यार देखो, आज के लोगों की दिक्कत पता क्या है, वो पढ़ना ही नहीं चाह रहे हैं और अपने आप से तो एकदम ही नहीं पढ़ना चाह रहे हैं। अगर हमने java 8 तक पढ़ा दिया भाई, मान लो java 8 तक पढ़ा दिया, तो आप अपने आप से भी तो कुछ एक्सप्लोर करो ना। आप अपने आप से नहीं करोगे तो कोई हाथ पकड़कर कब तक सिखाएगा भाई। आप ये चीज़ सीखो ना, अगर ये चीज़ नहीं सीखोगे तो दिक्कत होगी। आप खुद से अगर जब तक नहीं करोगे कोई भी चीज़, कोई हंड्रेड परसेंट तो आपको कुछ सिखा नहीं देगा। आपका कोई हाथ पकड़ करके कहीं तक ले जा रहा है तो वहाँ उस पॉइंट से आगे जाने तक की पूरी जिम्मेदारी आपकी होनी चाहिए। थोड़ा सा अपने आप भी करो ना, अगर आप अपने आप नहीं करोगे तो ट्रस्ट मी आप नई चीज़ें नहीं सीख पाओगे, वही सीख पाओगे जो दूसरा सिखाएगा। तो I think आपको पढ़ना चाहिए भाई। किसी ने छः पॉइंट सिखा दिए तो चार पॉइंट अपने आप से भी करो, चार नहीं तो दो पॉइंट तो अपने आप से ही करो ना। ऐसा तो हो नहीं सकता कि कोई हंड्रेड परसेंट नॉलेज आके आपको डिलीवर कर दे। कोई छः पॉइंट ही सिखा रहा है तो आपके लिए कह सकते हो आपके लाइफ में बहुत वो वैल्यू ऐड कर रहा है। तो इस वैल्यू को आप लो और उस वैल्यू से आप अपने आप से कितनी वैल्यू या कितनी चीज़ एक्सप्लोर कर सकते हो आप एक्सप्लोर करो एंड then उसको अपनी सीवी वगैरह में ऐड करो, then आपको इंटरव्यू वगैरह मिलेगा ना। और इंटरव्यू मिलता भी बहुत लोग को तो वो ऐसे ऐसे क्वेश्चन से कह सकते हो कि हिल जाते हैं और हिलने के बाद फिर कहते हैं ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, तो कैसे होगा भाई। एटलीस्ट आप जो मार्केट में चल रहा है, कह रहे हैं जो सच, जो सच्चाई है उसको देखो तो, तो आपको पढ़ना चाहिए अपने आप से, एक्सप्लोर करना चाहिए अपने आप से। अब चलते हैं और क्वेश्चन पे चलते हैं और उसको हम लोग समझते हैं कि एक्चुअली jar hell क्या होता है एंड इस jar hell को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो और java का ऐसा कौन सा नया फीचर है जो इस jar hell को सॉल्व करता है। ओके, चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है, बस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। हम ऐसे वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। Okay, so jar hell, what is jar hell? Jar hell को हम समझते हैं एंड मैं आपको काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा jar hell क्या होता है और ये सब चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए यार, क्योंकि यार देखो जब प्रॉब्लम्स होती हैं तभी उनका सोल्यूशन होता है। तो jar hell की प्रॉब्लम थी एंड then इसका सोल्यूशन हमारे पास आया।
उस सॉल्यूशन के बारे में भी हमें सीखना चाहिए। बट jar hell क्या होता है, सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा बहुत सारी चीज़ें, थोड़ी मोटी नहीं, बहुत सारी चीज़ें समझनी पड़ेगी। तो हम लोग शुरू करते हैं, इसको हल्का छोटा करते हैं, jar hell. जैसे इसका नाम है हेल, तो बिल्कुल हेल मतलब कोई दिक्कत वाली भरी चीज़ है, एंड jar hell मतलब जार से रिलेटेड जितनी दिक्कत है उसी को हम लोग jar hell बोलते हैं। बस आपको इतना ही बताना था, अगर इंटरव्यू में किसी से पूछा जाए तो आपको इतना ही चीज़ बतानी है कि jar hell क्या होता है, ठीक है। jar फाइल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें वो jar hell कहलाती हैं। अब यार jar फाइल क्या होता है, इसको हमने अपकमिंग कोर्स के अंदर, अभी जो कोर्स आने वाला है हमने उस, उसमें डिटेल के अंदर बना रखा है। jar फाइल क्या होता है, packages क्या होते हैं, packages को कैसे jar फाइल के अंदर डालते हैं एंड कैसे एग्जीक्यूटेबल फाइल को इंक्लूड करते हैं अपने जार के अंदर, वो सब चीज़ मैंने बता रखा है। तो कोर्स को चेकआउट करना मत भूलिएगा, और अभी आया नहीं, अभी लॉन्च होगा तो उसका वेट करिएगा। तो सपोज jar फाइल, अब बहुत सारे लोग को jar फाइल नहीं समझ में आ रहा तो हम बता भी देते हैं jar फाइल क्या होता है। हम लोग java जब java की जब प्रोग्रामिंग करते हैं गाइस, java की जब भी प्रोग्रामिंग करते हैं तो बस देखते जाइए, जब भी हम लोग java की प्रोग्रामिंग करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्लासेस बनाते हैं, बहुत सारे क्लासेस बनाएंगे, बहुत सारे इंटरफेसेस बनाएंगे। सो लेट्स क्रिएट, हम कुछ क्लासेस एंड कुछ इंटरफेसेस आपको बना के दिखाते हैं। यहाँ पे सपोज हमने कुछ बहुत सारी, कुछ नहीं बहुत सारी क्लासेस यहाँ पे बना ली, बहुत सारी क्लासेस हमने बना ली हैं, क्लासेस बहुत सारी क्लासेस हमने बना ली एंड बहुत सारी हमने इंटरफेसेस बना ली हैं। ऑब्वियस सी बात है, क्लासेस इंटरफेसेस बहुत सारी बनाते हैं एंड जरूरत पड़ने पे सिर्फ इंटरफेसेस ही नहीं बनाते हैं, जरूरत पड़ने पे हम लोग क्या बनाते हैं, जरूरत पड़ने पे हम लोग और भी चीजें बनाते हैं, जैसे ई नम्स वगैरह भी बनाते हैं। तो लेट सपोज हमने ई नम्स भी बना लिए। बस आप देखते जाइएगा गाइस, कहीं भी मिस ना हो थोड़ा, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी और आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो ई नम्स भी मैंने बहुत सारे बना लिए। अब क्या होता है कि इन फाइल्स को या इन class file, interfaces and package, इन चीजों को आप ग्रुप करते हो। कैसे आप ग्रुप करते हो? एक पैकेज बना के, एक पैकेज बना के इनको ग्रुप कर देते हो। आई होप आप समझ पा रहे हो मेरी बात, मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। आप इन फाइल्स को, इन चीजों को उठा के ग्रुप कर देते हो एक पैकेज के अंदर। तो आप एक पैकेज बनाते हो, लेट सपोज आपने पैकेज बनाया एक पैक वन, एक पैक वन आपने बनाया यहाँ पे, ये है हमारा पैक वन नामक पैकेज। तो इसको हम थोड़ा सा सही कर लेते हैं, हम लोग बना लेते हैं इसको पैक वन। तो ये हमारा पैक वन, ये पैकेज है और पैकेज के अंदर हमने अपने इनम्स, क्लासेस, इंटरफेसेस को ग्रुप कर दिया। इसी तरीके से ये एक पैकेज हो गया, लेकिन अपने प्रोजेक्ट के अंदर आपके, आपके पास बहुत सारे packages होंगे, एन नंबर ऑफ packages होंगे। जैसे पैक वन है, उसी तरह आपके पास पैक टू होगा और इसके अंदर भी बहुत सारी क्लासेस होंगी, बहुत सारे इंटरफेसेस होंगे, बहुत सारे इनम्स होंगे और भी चीज़ें हो सकती हैं। क्लासेस को रिप्रेजेंट करते हैं सी से, इंटरफेसेस को आई से एंड इनम्स को ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऐसा करके हमारे पास packages हो जाते हैं और बहुत सारे packages हो जाते हैं अगर आप अपने किसी एक्चुअली प्रोजेक्ट के अंदर काम कर रहे हो तो। अब क्या होता है, दिक्कत होती है तब जब आपको इन packages को या इन packages को बंडल करना होता है, एक फाइल के अंदर डालना होता है। और इन packages के साथ रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, हो सकता है कोई एक्सएमएल फाइल हो, हो सकता है कि कोई मीडिया फाइल हो। तो क्या करते हैं हम लोग, हम लोग पैकेज करने के लिए हम लोग एक फाइल बनाते हैं जो होती है jar फाइल। तो हम इस पूरे को, पूरे को, एक को नहीं, जितने पैकेज हमारे पास हैं इन सब को उठा के हम लोग क्या करते हैं, डाल देते हैं एक jar फाइल के अंदर।
एक jar फाइल के अंदर डाल देते हैं। ये होता है, हो जाती है हमारी jar फाइल, जिसको हम बोलते हैं जावा आर्काइव फाइल। तो इसका कुछ नाम हो जाता है, सपोज हमारी लाइब्रेरी है तो हमने कहा lib dot jar file. That means हमने अपनी jar फाइल के अंदर अपने packages को ग्रुप कर लिया। तो jar फाइल को हम लोग डिफाइन भी ऐसे करते हैं कि group of packages, group of packages and resources, कोई रिसोर्स है तो उसको भी हम रूट डायरेक्टरी में डाल, डाल देते हैं। जो हो सकता है क्लासेस को एक्सेस कर रही हैं, कोई जीवाई फाइल आपने बनाई हो तो वो जीवाई फाइल, या कोई जीवाई ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बना रखा हो स्विंग से, तो वो जीवाई किसी फाइल को एक्सेस कर रहा हो तो हम इसके अंदर मीडिया रिसोर्सेज को भी डाल देते हैं। तो jar फाइल के अंदर हमने ये पैकेज करके, packages को ग्रुप करके एंड रख दिया। अब ये एक लाइब्रेरी का काम करेगा। अगर आप यूज करना चाह रहे हो तो आप इसको अपने क्लास पाथ में ऐड कर लो, इसको अपने क्लास पाथ में ऐड कर लो, क्लास पाथ में ऐड कर लो, एंड इसके अंदर जितनी भी क्लासेस लिखी हैं वो सब एक्सेस कर सकते हो, मतलब सारे packages को एक्सेस कर सकते हो। If you want to distribute, अगर आप चाहते हो कि ये jar फाइल हम किसी को दे दें, कोई बंदा है हमारे पास टॉमी या फिर कोई बंदा है जॉन, और आप चाहते हो कि हम अपनी लाइब्रेरी को डिस्ट्रीब्यूट करें, तो आप इस jar फाइल को उठा करके और यहाँ पे आप दे दोगे, ये jar फाइल को अपने क्लास पाथ में डालेगा और इस jar फाइल की क्लासेस को एक्सेस कर लेगा। इवन क्लासेस को एक्सेस कर लेगा, देख लेगा इसके मेथड सब चीज देख लेगा, आपकी पूरी कोडिंग भी देख सकता है। चलो भाई बढ़िया, ये, ये चीज तो हम समझ गए कि jar फाइल के अंदर हम अपने फाइल्स और packages को ग्रुप करके एंड then हम लोग इसको शेयर कर सकते हैं, इसको एग्जीक्यूटेबल बना सकते हैं, अलग अलग प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हैं। नाउ अब बात आती है यार jar फाइल, ये हो गई jar फाइल, समझ गए। Jar file is a Java archive file which is actually a group of packages and media resources या रिसोर्सेस बोल सकते हैं, जिसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। इसलिए इसका नाम है आर्काइव फाइल, क्योंकि ये एग्जीक्यूटेबल फाइल होती है। इसके अंदर हम एक मेन क्लास भी डिफाइन कर सकते हैं, जब इस फाइल को हम लोग रन करेंगे तो वो मेन क्लास एग्जीक्यूट हो जाती है। बट इस फाइल के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, कुछ प्रॉब्लम्स मैं बताऊंगा और वही प्रॉब्लम होती है, वो जो प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ वही जो प्रॉब्लम है उन्हीं को हम लोग jar hell बोलते हैं। That means ये फाइल अभी तक यूज होती थी। और अच्छा, सबसे तगड़ी चीज मैं आपको और बता दूं कि जावा 1.8 या फिर जिसको हम लोग java 8 बोलते हैं ना, java 8, java 8 तक हम लोग इसी jar फाइल को यूज करते थे, इसी ज-, और अभी भी बहुत सारे लोग यूज करते हैं, क्योंकि पहले से जो jar फाइल्स बनी है उनको तो हम यूज करते ही करते हैं। बट नया कॉन्सेप्ट आ चुका है java 9 से। java 9 के बाद नया कॉन्सेप्ट आ चुका है मॉड्यूल सिस्टम का। तो अब इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा और अच्छा बना दिया गया। जो इसकी प्रॉब्लम थी, jar hell की जो प्रॉब्लम थी, उन हेल, उन हेल को या उन हेल को अब स्वर्ग बना दिया गया है, <laughs> मतलब नर्क को अब स्वर्ग बना दिया गया है with the help of Java 9 and later versions, क्योंकि यहाँ आ गया है J P M S, Java platform module system वाला कॉन्सेप्ट। तो अभी इसके बारे में इस वीडियो में नहीं डिस्कस करेंगे, बट हाँ हम लोग ट्यूटोरियल लाने वाले हैं, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे और आपको मैं बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा। तो अभी इसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोग java 8 तक का हम लोग jar फाइल का कॉन्सेप्ट यूज करते थे, अभी भी यूज करते हैं। अगर आपको नहीं पता तो आपने jar फाइल MySQL का कनेक्टर आपने यूज किया होगा, डेटाबेस का एसक्यूएल का कनेक्टर तो आपने जरूर यूज किया होगा, वो एक jar फाइल थी। अगर आपने ओरेकल यूज किया हो तो आपने ओरेकल का कनेक्टर यूज किया होगा, कनेक्टर वो भी एक jar फाइल थी, वो एक क्लास ही तो थी, वो उसके अंदर बहुत सारी क्लासेस ही तो थी जो आप यूज़ करते थे। आपने स्विंग की बहुत सारी लाइब्रेरी यूज़ की होगी, पीडीएफ को बनाना है तो उसकी लाइब्रेरी यूज़ की होगी, मतलब मोस्टली jar फाइल को आपने डाउनलोड करके और अपने प्रोजेक्ट के अंदर लगाया होगा। ओके, चलो बढ़िया बढ़िया, इतना समझ गए होगे। बहुत सारी java एफएक्स की हो सकता है लाइब्रेरी वगैरह यूज़ की हो, बहुत सारे आपने कहीं ना कहीं तो jar फाइल यूज़ की ही होगी, jar फाइल यूज़ की होगी, इतना समझ गए। अब इस, इस jar फाइल के साथ प्रॉब्लम क्या है? अगर ये jar फाइल है, बनती है, तो jar फाइल के साथ प्रॉब्लम क्या है? सपोज आपने एक बहुत सारी लाइब्रेरी packages बनाए, उसको ग्रुप करके दूसरे को भेज दिया, या फिर आप खुद भी यूज़ कर रहे हो, तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि jar फाइल में बहुत सारी दिक्कत है, एक नहीं, मैं यहाँ पे चार पांच बताऊंगा, बट इसके अंदर बहुत सारी दिक्कतें हैं। लेट्स सी, एक एक करके हम लोग कवर करते हैं। सबसे पहली दिक्कत है no class found error in the middle of the execution of the program. No class found, no class found, no class found error, error at run time लिख देते हैं, एट रन टाइम। अब ये कौन सी एरर है? देखिए, जब भी आप अपनी कोई क्लास बना रहे हो, इसको समझिएगा, जो मैं समझा रहा हूं उसको बस समझिएगा। सपोज आपने कोई क्लास बनाई, आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर कोई एक jar फाइल यूज कर रहे हो, ये आपका क्लास है एंड इस क्लास के अंदर आप कोई jar फाइल बना रहे हो, ये क्लास है, ये आपकी क्लास है जहां पे आप कोडिंग कर रहे हो, ठीक है। आप, आप यहाँ पे कोडिंग करे पड़े हो और आप कोई jar फाइल यूज कर रहे हो, यहाँ पे कोई लाइब्रेरी यूज कर रहे हो। लाइब्रेरी मैंने बताया कि in the form of jar file use कर सकते हो आप, तो आपने एक jar फाइल लगा रखी है और इस लाइब्रेरी की क्लासेस को यूज कर रहे हो। तो अब jar फाइल के साथ दिक्कत गाइस ये है कि जब प्रोग्राम को कंपाइल करोगे तो उस समय दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब प्रोग्राम को रन करोगे, हो सकता है आपने कोई, आपने इसके अंदर से कोई क्लास यूज की, इसके अंदर कोई क्लास है डेफ, और आपने यहाँ पे डेफ का ऑब्जेक्ट बनाया, तो जब कंपाइल करोगे तो उस समय एरर नहीं देगा, लेकिन जब रन करोगे तब यहाँ पे, और ये क्लास सपोज मिस हो गई, तो ये no class found error at run time पे आएगा। जब प्रोग्राम आपका एग्जीक्यूट हो रहा होगा बीच में उस समय एरर आएगा, और आपको पता है कि यार जब प्रोग्राम रन हो रहा हो उस समय कोई प्रोग्राम एरर नहीं आनी चाहिए, क्योंकि वो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं मानी जाती। रन टाइम एरर्स को हम अवॉइड करते हैं हमेशा, क्योंकि जब एक्चुअली प्रोग्राम रन कर रहा है तो आपके कंट्रोल में नहीं है प्रोग्राम, सामने वाले वेंडर के पास होगा प्रोग्राम, या हो सकता है कोई और प्रॉब्लम हो रही हो। तो सबसे बढ़िया होता क्या कि हम जब प्रोग्राम को कंपाइल कर रहे हैं उसी समय पता चल जाता, या प्रोग्राम हमारा कंपाइल ही नहीं होता, समझ पा रहे हो? तो ये एक दिक्कत है, इसको हम लोग jar jar hell के अंदर रख सकते हैं। ऐसे करके बहुत सारे दिक्कतें हैं, मैं आपको एक एक कर बताता हूँ। दूसरी दिक्कत है वर्जन कॉन्फ्लिक्ट। वर्जन का भी बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट आता है। Version conflict, version conflict, version conflict means what कि भैया आपने बहुत सारी jar फाइलें ऐड की हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर, बट उस jar फाइल के अंदर जो jar फाइल है उसके अंदर सेम क्लास फाइल्स आ गई। अब सेम क्लास फाइल आ गई तब प्रॉब्लम हो जाएगी, <laughs> सेम क्लास फाइल आएगी प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज आप इस, आपने इस प्रोजेक्ट के अंदर आपने तीन jar फाइल यूज कर रखी है, तीन jar फाइल यूज कर रखी है, ठीक है, J one, J two and J three. Class path के अंदर ये तीनों jar फाइल है, एंड इसके अंदर ए क्लास है, ए क्लास है, ए क्लास है, और आप ये तीसरा ए क्लास यूज करना चाह रहे हो यहाँ पे, आपने ऑब्जेक्ट बनाया, लेकिन जब आप इस प्रोग्राम को चलाओगे, कंपाइल करोगे, और जब आपने पाथ ऐड किया है J one comma J two comma J three ऐसा करके पाथ आपने ऐड किया, तो यहाँ पे जो कह सकते हो कि java उठाता है पाथ को, वो लेफ्ट टू राइट ऑर्डर में उठाता है, लेफ्ट टू राइट ऑर्डर में। अगर ये लेफ्ट है और ये राइट है तो सबसे पहले अगर जे वन मिला तो जे वन को देखेगा, एंड फिर जे टू मिला तो जे टू को देखेगा, फिर जे थ्री मिला तो जे थ्री को देखेगा। तो सबसे पहले जे वन मिला और जे वन के अंदर जो ए मिलेगा उस ए को यहाँ पे वो रेफर कर लेगा। आप यूज करना चाह रहे थे जे थ्री के ए को, बट यूज हो गया जे वन का ए। अब यहाँ पे वर्जन प्रॉब्लम आ गई क्योंकि आप दूसरा चीज यूज करना चाह रहे हो और दूसरी क्लास यूज हो गई, तो यहाँ पे वर्जन कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है और ऐसे करके और भी कॉन्फ्लिक्ट वर्जन से रिलेटेड आ सकते हैं। तो जार के साथ ये प्रॉब्लम है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और इस, इस, इस चीज़ का प्रॉब्लम भाई पहले ही पता चल जाता ना कि ऐसा नहीं हो सकता, तो हम दूसरे, दूसरा काम करते, समझ गए ना। पहले ही हमें ये चीज़ पता चलना चाहिए कंपाइल टाइम पे, या जब हम यूज़ कर रहे हैं ए क्लास को तभी पता चल जाना चाहिए था कि यहाँ पे मल्टीपल क्लास ए नाम से मल्टीपल क्लासेस हैं डिफरेंट jar files के अंदर, तो हो सकता था हम पाथ चेंज करके उसको पहले डाल देते, इसको बाद में डाल देते। तो ये प्रॉब्लम है। नेक्स्ट और भी प्रॉब्लम है यार, सिर्फ इतनी नहीं, बहुत सारी प्रॉब्लम है। देखो लैक ऑफ सिक्योरिटी भी जार के साथ है, lack of security, lack of security, lack of security, lack of security और प्रॉपर इनकैप्सुलेशन भी jar files के अंदर नहीं हो पाता। इनकैप्सुलेशन मीन्स what कि आप अपने jar फाइल के अंदर, लेट सपोज आपकी ये jar फाइल है, इस jar फाइल के अंदर आपने चार क्लासेस बनाई, आपने चार क्लासेस बनाई, मैं बना के भी दिखाता हूँ। आपने क्लासेस बनाई ए, आपने क्लास बनाई बी, आपने क्लास बनाई सी एंड आपने क्लास बनाई डी। ये चार क्लासेस आपके पास हैं अवेलेबल और आपने क्रिएट की है। अब लैक ऑफ सिक्योरिटी मतलब देखिएगा, समझिएगा बात, प्रॉब्लम क्या होगी? प्रॉब्लम होगी हमारी जो क्लासेस हैं उनमें से ए और बी जो क्लास है, इसको, इसको मैं रेड मार्क कर रहा हूं, ये ए और बी जो क्लास है वो सिर्फ इंटरनल पर्पस के लिए है। ए को सिर्फ सी यूज कर रहा है और बी को सिर्फ डी यूज कर रहा है। तो हम चाहते हैं कि ए और बी बाहर से कोई ना एक्सेस कर सके, ना देख सके, यहां से कोई ए और बी को ना देख सके, सिर्फ देख सके तो किसको देख सके, सिर्फ देख सके तो डी को देख सके और सी को देख सके। मतलब सी और डी बाहर एक्सेसिबल हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बट ए और बी सिर्फ इंटरनल पर्पस के लिए, सिर्फ इंटरनल पर्पस के लिए ही रहनी चाहिए, बाहर से ऐसे कोई लेना देना नहीं, तो बाहर ये ना देख सके। बट ऐसा नहीं हो सकता jar फाइल, जार के कॉन्सेप्ट में ऐसा नहीं हो सकता। जार में क्या है, जार में कोई सिक्योरिटी नहीं है। जार के अंदर जितनी भी क्लासेस आपने डालनी वो सारी क्लासेस बाहर से देख सकते हैं, ए और बी हो चाहे कितनी भी क्लासेस हो, आप डायरेक्टली जार के अंदर जा करके देख सकते हो कितनी क्लासेस हैं, आप यूज भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसीलिए ये लैक ऑफ सिक्योरिटी जार के अंदर थोड़ी सी सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है, ठीक है। रिफ्लेक्शन एपीआई वगैरह भी आप लगा सकते हो सब पे, एंड रिफ्लेक्शन एपीआई लगा करके आप प्राइवेट मेंबर्स वगैरह को भी एक्सेस कर सकते हो। तो इसका प्रॉब्लम भी जेपीएमएस देता है, java मॉड्यूल सिस्टम, जिसमें क्या है कि हम packages को जब तक एक्सपोर्ट नहीं करेंगे तब तक बाहर नहीं यूज हो सकते हैं, और जब तक ओपन नहीं करेंगे तब तक रिफ्लेक्शन वगैरह की एपीआई आप नहीं कॉल कर सकते। तो ये चीज भी जेपीएमएस हमें प्रोवाइड करता है। तो लैक ऑफ सिक्योरिटी भी है जार के अंदर, ये चीज याद रखिएगा भाई।
नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास जितनी jar फाइल होती है वो बिगर साइज की होती है, jar फाइल होती है वो बिगर साइज की होती है, तो bigger in size, bigger in size कोई फाइल है तो एज कंपेयर टू जो मॉड्यूल्स आप बनाओगे उन कम, उनके कंपेरिजन में जो ये फाइल्स होंगी वो हमेशा बिगर साइज की होंगी। एंड ये भी प्रॉब्लम है इसके साथ, जार के साथ ये भी, ये भी प्रॉब्लम है कि ये बिगर साइज की होती है। जो हमारा मॉड्यूल सिस्टम होता है वो हमें एक कन्वीनियंट तरीका प्रोवाइड करता है जिसकी हेल्प से हमारी साइज जो है मॉड्यूल्स का वो कम हो जाता है एंड थोड़ा सा और प्रॉफिट हमें मॉड्यूल सिस्टम मिल जाता है। अब थोड़ा सा क्या, बहुत सारा प्रॉफिट हमें मिल जाता है। तो ये चार प्रॉब्लम्स मैंने समझाई आपको और ये चार प्रॉब्लम्स ही जो है वो jar hell कहलाती हैं। अब मैंने चार ही समझाई, बट हो सकता है एक दो तीन चार और भी थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आप निकाल सकते हो और नेट से निकालिएगा और बताइएगा कमेंट सेक्शन में और भी जार से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो ये जो जार से रिलेटेड संबंधित प्रॉब्लम्स है ना गाइस, यही होती है हमारी jar hell और यही चीज आपको बताना है और यही चीज आपको समझाना है। अगर आप इंटरव्यूअर के सामने बैठे हो या अगर आप किसी को सिखा रहे हो या अगर आप किसी को java ट्रेनिंग दे रहे हो तब भी आपको ये jar hell के बारे में ये चीज समझाना है। और jar hell की प्रॉब्लम बहुत सारे तरीके से सॉल्व की जा सकती है, जैसे आप डिपेंडेंसी मैनेजमेंट वगैरह यूज करो, डिपेंडेंसी मैनेजमेंट टूल्स यूज करो, आप जो java 9 से नया कॉन्सेप्ट है java मॉड्यूल सिस्टम उसको यूज करो। java मॉड्यूल सिस्टम ने jar hell की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया है तो उसको भी आप यूज कर सकते हो एंड अलग अलग तरीके से jar hell की प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती हैं। ओके, सो आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियोस के अंदर मैं कोशिश करूंगा JPMS java module system के ट्यूटोरियल्स को डालने के लिए एंड बहुत तगड़े ट्यूटोरियल्स हैं और बहुत ज़रूरी है आज के समय में यार, आपको सब चीज़ पता होनी चाहिए, सब चीज़ आप, आप अप टू डेटेड रहने चाहिए। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आपको ऐसे ट्यूटोरियल चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और अपना, अपना नाम और आप कहाँ से हो लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ यार, इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 2000 लाइक।